StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का StudyIQ में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। दोस्तों, इससे पहले कि हम लोग डिस्कशन शुरू करें, एक छोटा सा संदेश है। ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಕನ್ನಡ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ, ಕನ್ನಡ ಅಭಿಮಾನಿಗಳಿಗೆ ಕನ್ನಡ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವದ ನನ್ನ ಪರವಾಗಿ ಹಾರ್ದಿಕ ಶುಭಾಶಯಗಳು। जिन लोगों को ये समझ में नहीं आया, I want to tell that today is first November and today is Karnataka formation day. In fact आप मुझे थोड़ा सा रिसर्च करके बताइए। पहले शुरुआत में एक छोटा सा होमवर्क है कि फर्स्ट नवंबर पे कौन से कौन से राज्यों का स्टेट फॉर्मेशन डे मनाया जाता है। इनफैक्ट कर्नाटका के बारे में क्यों बताया मैंने स्पेसिफिकली, क्योंकि 1956 में जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन हुआ था तो 1 नवंबर 1956 को मैसूरू राज्य की स्थापना हुई थी। मैसूरू के साथ दूसरे कई राज्य भी बने थे, लेकिन कर्नाटका नाम कब आया? कर्नाटका नाम केम फ्रॉम फर्स्ट नवंबर 1973। तो उस समय से कन्नड़ राज्योत्सव बड़े ही जोरों शोरों से मनाया जाता है कर्नाटका में। In fact I am quite sure कि बहुत सारे लोग जो IT sector में काम कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर सेक्टर में काम कर रहे हैं, अगर आप बेंगलुरु में रहते हैं तो आपने देखा होगा कि पूरा नवंबर का महीना कन्नड़ राज्योत्सव मंथ करके सेलिब्रेट किया जाता है। तो उसीलिए happy Kannada Rajyotsava. And do let me know कौन से कौन से दूसरे राज्यों का फर्स्ट नवंबर पे formation day. If I am not wrong, Kerala and Madhya Pradesh are there for sure, लेकिन उसके अलावा कौन से दूसरे राज्य है जो फर्स्ट नवंबर पे अपना स्टेट फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट करते हैं? Do let me know in the comment section. That's the first job you have, right? चलिए आज के टॉपिक पे चलते हैं। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प चर्चा करने वाले हैं, एक बीमारी के बारे में जानने वाले हैं जिसका नाम है Myositis, राइट? हाल ही में एक एक्ट्रेस है Samantha Ruth Prabhu. I am quite sure कि आपने Samantha का नाम सुना होगा। Samantha is predominantly South Indian actress. आजकल तो बहुत सारी बॉलीवुड मूवीज में भी वो काम करने लगी है। अगर आपने सेटमैक्स वगैरह पे अभी या फिर जी सिनेमा पे जो डब मूवी आती है ना, तो उसमें वो मक्खी वाली मूवी देखी होगी, मक्खी, राइट, ईगा in Telugu, very prominent movie, Makkhi movie में है, थेरी मूवी है। इनफैक्ट आपने देखा होगा रिसेंटली क्या मूवी था, पुष्पा, पुष्पा, राइट, अल्लू अर्जुन वाली Pushpa movie. In the Pushpa movie Samantha did a song, right. In fact Samantha की बहुत सारे हिंदी मूवीज भी आ रहे हैं अभी हाल ही में। She was also, she also appeared on the show, the talk show Koffee with Karan, जिसमें काफ़ी कंट्रोवर्सी भी हुई थी, राइट। कॉफी ऑफ करण में, कॉफी विद करण में द यहाँ पे Samantha was invited with Akshay Kumar. तो वहाँ पे अक्षय कुमार ने Samantha को उठा दिया था, उठा के ऐसे घुमा दिया था, जो डांस स्टेप होता है ना वो किया था, उसके ऊपर काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी भी हुई थी। तो basically I hope that you know this is the actress Samantha Ruth Prabhu. उन्होंने हाल ही में इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट किया और उन्होंने अपनी एक रेयर कंडीशन के बारे में सभी को बताया, and that rare condition is called as myositis और Myositis. तो I would pronounce it as myositis itself. तो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि ये Myositis है क्या, क्या बीमारी है, किसकी वजह से होता है, किस प्रकार की ये बीमारी है, कैसे डायग्नोसिस होती है और क्या ये ट्रीटेबल है या नहीं। इन सभी चीज़ों के ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। And a cautionary note, I am not a doctor, please remember this. तो I am just giving you information about this क्योंकि this is a very important topic It, it, questions can come on this. Myositis एक ऑप्शन भी बन सकता है, इसके ऊपर सिंपल से एमसीक्यू सवाल भी बनाए जा सकते हैं। So be ready for this particular topic, right. चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले I am quite sure कि आपने यूपीएससी का 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो आपने हमारा फाउंडेशन बैच में Enrol जरूर किया है, लेकिन अगर आपने नहीं किया है then 2024 is an opportunity for you. आपको लग रहा है कि देर हो गई है, आप सोच रहे थे, तो 2024 की प्रिपरेशन हमारी स्टार्ट हो चुकी है। आपको जानना है कि हमारा बैच 1 फॉर यूपीएससी 2024 it is beginning from fourteen November. और आप जानते हैं कि StudyIQ का course is the most comprehensive course and the most affordable course. ये पूरा पैकेज आपको मिलेगा फॉर 18999, लेकिन आपको एक काम करना है, you have to use my code Rahul live. अब देखिए 2024 के लिए तैयारी चलने वाली है और ये नवंबर में शुरू हो रहा है, यानी कि 2022 के डेढ़ महीने, 2023 पूरा प्रिपेयर करोगे, 2024 में भी आपकी Test Series कंटिन्यूसली चलती रहेगी। तो ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल की कंटिन्यूस प्रिपरेशन चलती रहेगी, जहां पे हमारा फोकस रहेगा to teach you the complete course. Personal guidance आपको मिलेगी, वन टू वन मेंटर्स, एक मेंटर आपके साथ रहेंगे आपकी पूरी जर्नी में। Group mentorship is available, continuous आपकी असेसमेंट होगी, बेंचमार्किंग होगी। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा फोकस होता है not just on teaching, teaching and its implementation. MCQ practice होगी, आपकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होगी, राइट। सो Test Series आपकी चलेगी 2024 तक। सो, अगर आप प्लान कर रहे हैं यूपीएससी 2024 को, do Enrol फॉर दिस। अगर आपको इस प्राइस पे चाहिए, you have to use my code Rahul live. So do it as soon as possible, right. And just go to the website और डाउनलोड our app, जहां पे आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। एक शेड्यूल भी बना हुआ है कि 14 नवंबर से किस तरह की क्लासेस चलेगी, क्या क्या चलेगी, जस्ट विजिट देयर, राइट। चलिए बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, हाल ही में Actress Samantha रूथ प्रभु ने इंस्टाग्राम पे इस तरह का एक पोस्ट किया, जहां पे उन्होंने कहा, जहां पे उन्होंने ये भी बताया your response to Yashoda trailer, उनका एक मूवी भी आ रही है Yashoda, it was quite overwhelming. और उन्होंने यहां पे बताया that she has been recently diagnosed with auto immune condition myositis. तो चलिए let's talk about myositis, right. क्या है Myositis, लेकिन उससे पहले ये ऑटो इम्यून कंडीशन क्या है इसके बारे में समझते हैं, क्योंकि Myositis तो एक प्रकार हो गया, लेकिन ऑटो इम्यून डिसीजेस बहुत सारे होते हैं। ऑटो इम्यून डिसीज और auto immune disorders are many. अब ऑटो इम्यून कंडीशन या फिर ऑटो इम्यून डिसीज होता क्या है, नाम से पता चल रहा है ऑटो इम्यून। देखिए यहाँ पे आप जानते हैं कि आपके बॉडी का एक इम्यून सिस्टम बना हुआ है। जैसे अभी आपको लग रहा होगा मेरी आवाज़ थोड़ी सी हेवी है क्योंकि थोड़ी सर्दी है, क्योंकि ठंड बढ़ रही है, सीजन इज चेंजिंग, तो सर्दी हो गई है। तो जैसे सर्दी होगी तो मेरे बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो उसको रिएक्ट करेगा, यानी कि मेरे इम्यून सिस्टम में जो डब्ल्यू बी सीज है, जो रिसेप्टर्स है, जैसे ही समझ लीजिए कोई, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है, तो मेरी बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेगी, उसको खत्म करने की कोशिश करेगी। तो सर्दी का साइकिल 2-3 दिन चलेगा, उसके बाद खत्म हो जाएगा। यानी कि मेरी बॉडी ऑटोमेटिकली अगर फॉरेन ऑर्गेनिज्म है, समझ लीजिए बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई वगैरह, उसको खत्म करने की कोशिश करेगा अगर वो मेरी बॉडी को हानि कर रहा है, right. That's the basic immune system जो हमारा है। और हमारी बॉडी में वी डू नो एक इनेट, यानी कि जब से हम लोग पैदा हुए तब से एक इम्यून सिस्टम होता ही है। उसके बाद हम लोग एक्वायर्ड इम्यूनिटी भी जान लेते हैं, तो बहुत सारा हमारा इम्यून सिस्टम डेवलप हुआ हुआ रहता है, राइट। लेकिन ऑटो इम्यून कंडीशन वो कंडीशन है जहां पे आपकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो आपकी अच्छे वाले पार्ट के ऊपर, यानी कि वो डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहा है कि फॉरेन मटेरियल है, हार्मफुल है या नहीं, और आपके किसी अच्छे टिश्यू के ऊपर, अच्छे ऑर्गन के ऊपर वो इंपैक्ट कर रहा है। सो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर और ऑटो इम्यून डिसीज इज समथिंग जहां पे आपका इम्यून सिस्टम मिस्टेकनली आपके अच्छे पार्ट के ऊपर, अब वो आपका अच्छा एक स्किन हो सकती है, मसल हो सकती है, कोई जॉइंट हो सकता है, कोई स्पेसिफिक ऑर्गन भी हो सकता है, उसके ऊपर अटैक कर रहा है, यानी कि आपकी खुद की बॉडी आपके खुद की बॉडी पार्ट को, यानी कि ऑर्गन के ऊपर अटैक कर रहा है। That's the basic understanding of auto immune disease. और Myositis एक जनरली ऑटो इम्यून डिसीज या फिर डिसऑर्डर माना जाता है, लेकिन अगर हम लोग ऑटो इम्यून डिसीजेस की बात करें, बहुत सारे ऑटो इम्यून डिसीज है, सौ से भी ज्यादा अलग अलग पार्ट्स के, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोग बात कर सकते हैं ब्रेन में एमएस है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस, या फिर गियान बरे सिंड्रोम है, Guillain Barre also impacts the brain. इसके अलावा आपको जीआई ट्रैक्ट में तो बहुत से हैं, सीलिएक डिसीज, क्रोन्स डिसीज, या फिर Hashimoto's disease, thyroid disease, Hashimoto disease, rheumatoid arthritis हो गया आपका, पॉलीमायल्जिया रूमेटिका हो गया, या फिर आपको फिब्रोमायल्जिया, वेगनर्स डिसीज है। बहुत सारे डिसीज है जिसको ऑटो इम्यून डिसीज या फिर डिसऑर्डर माना जाता है, जहां पे आपका इम्यून सिस्टम आपके किसी अच्छे भाग के ऊपर, अच्छा अच्छा मसल, अच्छे आपके ऑर्गन के ऊपर इंपैक्ट कर रहा है and it is adversely impacting your body, right. तो इसके ऊपर भी एमसीक्यू बन सकता है। जैसे अगर मैं एक सिंपल सा सवाल बना दूं, हाशिमोटो, गियान बरे, सीलियाक, क्रोन, ये किस तरह के डिसीजेस है? ये ऑटो इम्यून डिसीज है। तो सबसे पहले ऑटो इम्यून डिसीज आपको समझ में आ गया, राइट। अब इसका एक प्रकार है Myositis, राइट। अब ये Myositis क्या है? रिमेंबर, Myositis में अगर हम लोग डिवाइड करें, मायो, ये मायो जो रूट वर्ड है it is used for muscles, इसको आपको ध्यान रखना है हमेशा। ये मैं आपको रूट वर्ड हमेशा क्यों बताता हूँ, क्योंकि इससे कई बार अगर आपको चीजें पता भी नहीं है तो आप अनुमान तो लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, मुझे याद है कुछ सालों पहले एक सवाल आ गया था क्रायोस्फीयर के ऊपर, राइट। तो बहुत सारे एस्पिरेंट्स पूछने लगे सर ये क्या है, हम लोग हम लोग कोई कॉन्सेप्ट पता नहीं। तो मैंने बोला रूट वर्ड तो है पता है, क्रायो, क्रायो मतलब ठंडी चीज, राइट, जो माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है क्रायो। तो क्रायोस्फीयर मतलब अर्थ का वो भाग जहां पे टेम्परेचर बहुत ही कम है, यानी कि polar regions basically, right, that's the basic idea, right. तो इसीलिए रूट वर्ड्स पता होना चाहिए। मायो जहां पे भी आता है it is connected to muscle. जैसे कि अब मायोकार्डियल इन्फार्क्ट या फिर मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हम लोग कह दें तो मायो मतलब मसल, कार्डियल मतलब हार्ट के मसल का इन्फार्क्ट, यानी कि हार्ट के मसल के साथ कुछ प्रॉब्लम हो गया, that's the basic understanding, right. तो Myositis मतलब इंसान के मसल में कुछ हो रहा है। अब myositis means muscle inflammation, basically your muscles are inflamed, muscle दर्द करता है, मसल वीक होता है। और जनरली ध्यान रखिएगा, generally myositis is considered as auto immune disease, although इसके कॉजेस दूसरे भी है, ध्यान रखिएगा, जहां पे आपकी मसल्स वीक होना शुरू हो जाएगा, स्किन के ऊपर रैशेस हो जाएंगे, मसल पेन हो जाएंगे। कई बार अगर समझ लीजिए यहां पे हुआ, you can see here neck muscles, shoulder muscles, your thigh muscles, hip muscles, और आपके हैंड्स एटसेट्रा, इन मसल्स में आपको वीकनेस हो जाती है, आप मूव नहीं कर पाओगे। जैसे कई बार अब मैं बात कर रहा हूँ, जब बात कर रहा हूँ my Adam's apple is moving, right, लेकिन अगर आपके मसल इतने वीक हो गए तो आप स्वैलो नहीं कर पाओगे, आप चीज़ें मूव भी नहीं होंगी, यानी कि आप बात भी नहीं कर पाओगे शायद, राइट। तो इस तरह की चीज़ें भी हो जाती है। और ये जो Myositis है इसकी प्रिवेलेंस काफ़ी कम है, एक लाख पॉपुलेशन में चार से बीस के आसपास केसेस आते हैं, राइट। अब सवाल ये उठता है ये होता क्यों है? ऑल दो मैंने आपको बता दिया कि इट इज ऑटो इम्यून, मैं कहूँगा जनरली, प्लीज रिमेंबर, जनरली एक कॉज हो सकता है ऑटो इम्यून, यानी कि आपके इम्यून सिस्टम गड़बड़ा गया जिसकी वजह से आपको Myositis हो रहा है। लेकिन अगर मैं सवाल में आपको एक एडवर्स स्टेटमेंट दे दूं, यानी फिर यानी कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट दे दूं, myositis is auto immune disease only, मैं कहूंगा ये गलत स्टेटमेंट हुआ। क्यों? क्योंकि myositis is generally considered as idiopathic. अब इडियोपैथिक मतलब जिसके कॉज अननोन भी हो सकते हैं कई बार, one of the causes is auto immune disorder या फिर इम्यून सिस्टम गड़बड़ा जाना। लेकिन इडियोपैथिक डिजीज वो होते हैं जिसके कॉज अभी ढूंढ निकालने हैं, right, we do not know what are the causes, alright. तो ये इडियोपैथिक है, जनरली आपको ऑटो इम्यून मिलते हैं, लेकिन कई बार बिकॉज ऑफ इंजुरी या फिर किसी इन्फेक्शन की वजह से, या फिर आपने कोई ड्रग कंज्यूम किया है, ड्रग टॉक्सिसिटी की वजह से भी हो सकता है, किसी वायरस की वजह से हो सकता है, या फिर अगर एचआईवी हो, फ्लू हो, इन केसेस में भी Myositis देखा गया है। इसके अलावा many a times myositis is also associated with cancer, तो कैंसर और Myositis का भी रिलेशनशिप है। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, सर अगर ऐसा है तो हम इस बीमारी को ढूंढ कैसे निकालते हैं? थोड़ी देर में हम लोग वो भी जानेंगे। लेकिन जब भी ये बीमारी होती है तो उससे सिम्टम्स क्या होते हैं? देखिए, सिम्टम्स जानने से पहले let us first talk about types, क्योंकि टाइप्स जैसी बात करेंगे तो सिम्टम्स भी हमें क्लियरली पता चल जाएंगे। चार तरह की Myositis है, इसके अलावा भी मेडिकल बैकग्राउंड में और भी क्लासिफिकेशन हो चुकी है, but broadly four, four types of myositis है। पहला है पॉलीमायोसाइटिस। पॉलीमायोसाइटिस मतलब बॉडी के अलग-अलग मसल्स में आपको इन्फ्लेमेशन हुआ, और polymyositis is the same condition which Samantha is right now suffering from. Let us wish her for a speedy recovery first of all, right. तो पॉलीमायोसाइटिस, अब Samantha का एग्जांपल मैंने आपको दे दिया, it is very prominent remember in females. तो पॉलीमायोसाइटिस बहुत फीमेल्स में प्रोमिनेंट होता है और वो भी यंग फीमेल्स में प्रोमिनेंट होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा है डर्मेटोमायोसाइटिस। डर्मेटो, डर्मा मतलब क्या होता है? It is connected to skin. अब यहां पे आपकी बॉडी में मसल्स में पेन या फिर मसल्स में इन्फ्लेमेशन शुरू होने से पहले आपकी स्किन पे रैशेस आना शुरू हो जाते हैं। तो ध्यान रखना है आपको, skin rashes plus your, your muscle pain is dermatomyositis. इसके अलावा you have inclusion body myositis also, यानी कि फुल बॉडी मायोसाइट, Myositis, राइट। ये आपको आईडीएम प्रिडोमिनेंटली आपको ज्यादातर मेल्स में मिलता है और ओल्ड एज में मिलता है, यानी कि 50 प्लस मेल्स में आपको आईडीएम बहुत देखा था। इसके अलावा एक और जेनेरिक वेरिएंट भी है जैसे कि toxic myositis, this is connected to toxic और some sort of a drug जो आपने लिया है, drug induced myositis is called toxic myositis, right. अब ये प्रकार है तो सिम्टम्स क्या होंगे? देखिए Myositis का बेसिक सिम्टम है आपके मसल में वीकनेस हो जाना, आपकी मसल इन्फ्लेमेशन शुरू हो जाना, यानी कि आपकी मसल वीक हो रही है, शोल्डर के मसल्स हो, बैक के मसल्स हो, हैंड के मसल्स हो, हिप्स के मसल हो, जैसे मैंने आपको फोटो दिखाई थी यहाँ पे, दीज मसल्स जो भी रेड मार्क्ड है, इन मसल्स में आपको इन्फ्लेमेशन स्टार्ट हो जाएगी, मसल कमजोर हो जाएगा, चीजें आप उठा नहीं पाओगे, आपको पेन होगा, एकिंग पेन होगा, या फिर आपको बैठने में, उठने में, बैठने में, वॉक करने में दिक्कत होगी। कई बार स्वेलोइंग प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपको इन मसल्स में आपको Myositis हो जाए। इसके अलावा डर्मेटोमायोसाइटिस में आपको रैशेस आने लगती है, रेड पर्पल तरह की इस तरह की रैशेस आती है, उसके बाद आपको एक्सटेंसिव पेन शुरू हो जाता है। These are the basic symptoms. अब सवाल उठता है सर Myositis को मैं कैसे डायग्नोस करूंगा, क्योंकि आपने बताया कि इडियोपैथिक है तो कैसे डायग्नोस करेंगे। सबसे बेसिक आइडिया होता है मसल पेन हो रहा है तो सब लोग कहते हैं कि यार थोड़ा सा एक्सरसाइज कर लो, थोड़ा स्ट्रेचिंग कर लो, योगा कर लो, लेकिन अगर परसिस्टेंट रहा है तो आपको कुछ एक्सटेंसिव टेस्ट करने पड़ेंगे, जैसे कि ब्लड टेस्ट। अब आप सोचोगे सर ब्लड टेस्ट से मुझे मसल के बारे में कैसे पता चलेगा? देखिए ब्लड टेस्ट में स्पेसिफिकली जब आप अपनी एंटीबॉडीज यानी कि मैं कहूंगा डब्ल्यूबीसी काउंट देखोगे तो आपको पता चलेगा, क्योंकि अगर आपके ब्लड्स में डब्ल्यूबीसी काउंट बहुत ज्यादा है इसका मतलब है आपका इम्यून सिस्टम एक्टिव हो चुका है। आपने देखा कि आपको यार कोई ज्यादा बीमारी हो नहीं रही है, मसल इन्फ्लेमेशन हो रही है, लेकिन आपका डब्ल्यूबीसी का is shooting very high, then that is one of the examples. Enzyme level और एंटीबॉडीज अगर आपकी बहुत ज्यादा हाई है, इससे हम लोग मायो, Myositis का अनुमान लगा सकते हैं। इसके अलावा there is one more concept of biopsy. अब बायोप्सी क्या होता है? What is biopsy? Biopsy मतलब किसी भी जिंदा सेल को आप निकाल के उसकी टेस्ट करनी है, राइट। बायोप्सी और ऑटोप्सी ध्यान रखिएगा, इसका एक और टर्म होता है ऑटोप्सी। नाउ ऑटोप्सी क्या होता है? ऑटोप्सी मतलब डेड, डेड होने के बाद, यानी कि इंसान मरने के बाद अगर आप कुछ टेस्टिंग कर रहे हो, ऑटोप्सी उसको कहते हैं ऑटोप्सी, राइट। बायोप्सी मतलब living cell, living, living tissue का एक सैंपल निकाल के आप उसको टेस्ट करो। जैसे बीमारियों को टेस्ट करना है, जैसे अब बायोप्सी ऑफ इंटरक्रेनियल फ्लूइड भी कर देते हैं, या फिर कभी कभार स्पाइनल, स्पाइनल कॉर्ड में जो फ्लूइड होता है उससे भी कभी आप एक्सट्रैक्ट करके उसकी भी टेस्टिंग करते हो, that is biopsy. Biopsy of lung tissue, biopsy of your heart, heart muscles, biopsy of any muscle, जहां पे आपको पता चलेगा कि उस मसल में प्रॉब्लम है, तो उस मसल या फिर उस मसल का टिश्यू निकाल कर आप टेस्ट करोगे कि क्या कोई डैमेज हुआ है। That's basic idea. इसके अलावा you also have MRI and EMG, right, electromyography, very prominent idea is electromyography, जहां पे आपकी मसल्स की नर्व एंडिंग्स को चेक किया था, जहां पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स भेजे जाएंगे और इलेक्ट्रिकल सिग्नल से आप देखोगे कि आपकी मसल की परिस्थिति क्या है, वीक है या स्ट्रांग है, ये आपको पता चलेगा। So MRI scan will also tell you, या फिर आपको mainly EMG electromyography will tell you that you are suffering from myositis, right. So these are some of the diagnosis methods. इसके अलावा सर ट्रीटमेंट क्या होगी उसकी? अगर मुझे Myositis हो गया है तो is it very easy to treat? क्योंकि सुन के तो लग रहा है कि ठीक है केवल मसल का पेन है, तो क्या मैं एक्सरसाइज से योगा से ठीक हो सकता हूँ, क्या कुछ क्या कुछ टैबलेट वगैरह लेके ठीक हो सकता हूँ? देखिए काफ़ी ट्रिकी चीज़ होती है, जैसे कि मैंने बताया इट इज़ इडियोपैथिक। सबसे पहले तो हमें ढूंढ निकालना पड़ेगा कि इसका रूट कॉज क्या है, और जैसे ही अगर आपको पता चला it is auto immune disease तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। अब क्यों? क्योंकि कोई एक सिंगल ट्रीटमेंट नहीं है इसका। सबसे पहले आपको स्टेरॉइड्स दिए जाएंगे, बिल्कुल पेन किलर, स्टेरॉइड्स एटसेट्रा। इसके बाद अगर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ऑटो इम्यून डिसीज है, तो आपको इम्यूनोसप्रेसेंट मेडिसिन दिए जाएंगे। अब इम्यूनोसप्रेसेंट मेडिसिन का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है, क्या है कि आपके इम्यून रिस्पॉन्स को वो सप्रेस कर रहा है। मतलब अगर आप ये मेडिसिन ले रहे हो then you will be exposed to other diseases as well, यानी कि आपके इम्यून सिस्टम को आप थोड़ा सा वीक कर रहे हो। आप टैबलेट लेकर अपना इम्यून रिस्पॉन्स कम कर रहे हो, क्योंकि आपने देखा कि आपका इम्यून सिस्टम ही आपके किसी ऑर्गन पे अटैक कर रहा है, तो मैंने क्या किया, एक, एक मैंने टैबलेट ली जो मेरे इम्यून सिस्टम को ही सप्रेस कर रहा है, लेकिन इम्यून सिस्टम सप्रेशन के दूसरे प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं। इसके अलावा इन ट्रीटमेंट्स के अलावा ड्रग्स के साथ साथ फिजिकल थेरेपी हो, राइट, जैसे फिजियोथेरेपी, एक्सरसाइज, योगा एटसेट्रा, जहाँ पे आपकी मसल एट्रोफी यानी कि मसल वीकनेस को आप कम करने के लिए एक्सरसाइज भी बताया जाता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि स्पेशली अगर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है तो जैसे ही आप ट्रीटमेंट स्टॉप कर दो तो रिलैप्स होने की पॉसिबिलिटी होती है। यानी कि जैसे ही मैंने देख लिया ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है तो मैंने टैबलेट शुरू कर दी, ट्रीटमेंट शुरू कर दी, तो इम्यून सप्रेसेंट इम्यूनोसप्रेसेंट मैंने ले ली, लेकिन जैसे ही मैंने वो इम्यूनोसप्रेसेंट्स बंद कर दी फिर से मेरा इम्यून सिस्टम एक्ट कर रहा है और मेरे अच्छे ऑर्गन को, अच्छे टिश्यू को खत्म करने की कोशिश कर रहा है। Then that becomes very very tricky situation. तो इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि इम्यूनोसप्रेसेंट्स का ट्रीटमेंट लंबा चलता है, जिससे आपका immune system it is suppressed, so you will be susceptible to other disease. That's the that's the tricky thing. इसके अलावा नई नई ट्रीटमेंट मेथड्स भी आ चुके हैं, जैसे कि आईवीआईजी दी जाती है, राइट, इम्यूनोग्लोबुलिन थेरेपी आ चुकी है, या फिर मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज आपको दी जाती है। ये कुछ नए ट्रीटमेंट मेथड्स भी आ चुके हैं, राइट। सो अब ऐसा नहीं है कि Myositis हो गया अब यही चीज़ करनी है, तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि there is no one fixed और one size fits all treatment for myositis. That is why that is why Samantha Ruth Prabhu, she also, उन्होंने जो पोस्ट किया, शी ऑल्सो टोल्ड कि she did not want to tell it right now, लेकिन उनको लगा कि ट्रीटमेंट होने के बाद बताएंगे, बट चांसेस ऑफ रिलैप्स वगैरह हो सकते हैं इसमें, क्योंकि आपने जैसे ट्रीटमेंट बंद कर दी तो आप रिलैप्स हो सकते हो, वापस आपका इम्यून सिस्टम गड़बड़ा सकता है, तो इसलिए she told it, right. So let us wish her a very speedy recovery and I hope कि अगर myositis के ऊपर कोई भी सवाल आएगा तो I hope everybody will be ready for that, right. That is it right now in this particular discussion. अगर इस पर कोई अपडेट आएगी, कोई दूसरी खबर आएगी तो हम लोग जरूर चर्चा करेंगे on StudyIQ. But that's it today. Thank you for watching this video and again Kannada ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವದ ಶುಭಾಶಯಗಳು once more. Thank you for watching this video and you know अगर आपको ये पसंद आए you can always follow me on my social media ID at the rate Rahul Sai two two two. Thank you very much. जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।